आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप Cubase 5 के अंदर जब आप वोकल्स को कट करते हैं, वोकल्स को काटते हैं तो उसको आप एक साथ कैसे जोड़ते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास एक वोकल्स यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो इस वोकल्स को अभी हम आपको कट करके बताएंगे दूसरे ट्रैक पर कि आप इसको कट कैसे करेंगे। फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसको आप एक साथ कैसे जोड़ेंगे। दोस्तों, हम Cubase 5 से रिलेटेड, Fl Studeo से रिलेटेड अनेक बहुत सारी ऐसी वीडियो बनाते रहते हैं जिसमें आप कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है। सबसे पहले मैं इस ट्रैक को डिलीट कर दे रहा हूँ, फिर यहाँ पे इसका डुप्लीकेट बना लेता हूँ। यहाँ पे इसका मैं कलर सिलेक्शन कर देता हूँ, यानी इसका जो कलर है मैं यहाँ पे चेंज कर दूँगा। फिर मैं आपको बताऊँगा कि इसको आप कट कैसे करेंगे। तो यहाँ पे आपको कट टूल्स ले लेना है, फिर यहाँ पे देख सकते हैं इतना आपको पार्ट डिलीट कर देना है। तो यहाँ पे जो आप पार्ट डिलीट करना चाहते हैं उसको आप वहाँ पे कट लगाइएगा। फिर यहाँ पे जो तीसरा चौथा वाला ऑप्शन है इसको आप प्रेस कीजिएगा तो आपका ये Vocal जो बेकार पार्ट होगा वो आपका यहाँ से कट जाएगा। फिर यहाँ पे आपको आगे बढ़ाना है, जितना भी आपको पार्ट कट करना है तो यहाँ पे कट टूल से तीसरा वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इससे आपको कट कर देना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर चौथा वाला ऑप्शन यूज करना है इरेसर का, उसको इरेसर बोलते हैं। तो आप इससे इस तरह से रिमूव कर सकते हैं मनचाहा जो पार्ट आप डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ से और भी यहाँ पे बहुत कुछ यहाँ पे पार्ट है, यहाँ पे जो आप डिलीट करना चाहते हैं उसको आप यहाँ आसानी से डिलीट कर सकते हैं। फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको एक साथ कैसे जोड़ेंगे, क्योंकि रिकॉर्डिंग के समय जो Vocal से इधर उधर ना हो जाए तो इसके लिए आपको, आपको इसका एक साथ जोड़ना भी पड़ता है। तो इसको कैसे जोड़ेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने कट कर दिया हूँ पूरा का पूरा, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको कट टूल से यहाँ पे इतना पार्ट जो है वो मैंने कट कर दिया है जितना मुझे ज़रूरत थी। तो यहाँ और भी मैं यहाँ पे कट कर दे रहा हूँ इसको, इसको जूम करके मैं इसको कट कर दूँगा। तो ये मैंने भी कट कर इसको इरेसर से इसको मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया पार्ट को। ये वाला पार्ट भी हमने रिमूव कर दिया इसको। तो चलिए हम यहाँ पे बताते हैं कि इसको आप एक साथ कैसे जोड़ेंगे। जो कट किए हैं इस वोकल्स को आप एक साथ पूरा एक लाइन में कैसे करेंगे। तो यहाँ पे आपको इसको पूरा सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मैंने मैंने इसको पूरा सिलेक्ट कर दिया हूँ। अब फिर यहाँ से आपको इसको एक साथ जोड़ना हम आपको बताएंगे। तो शिफ्ट दबा के आपको राइट क्लिक करना है यहाँ पे, तो इस तरह का पेज खुल जाएगा। फिर यहाँ पे आइडियो पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको दिख जाएगा बाउंस सिलेक्शन का, जैसे देख सकते हैं बाउंस सिलेक्शन का, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। फिर रिप्लेस के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये बिल्कुल एक साथ यहाँ पे जुड़ चुका है पूरा। तो यहाँ पे वोकल्स इधर उधर नहीं होगा। तो इस तरह से आप जोड़ सकते हैं इसको। तो अभी मैं इसको दूसरा भी तरीका बताऊंगा कि इसको आप एक साथ कैसे जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे समझाने के लिए हम आपको जल्दी जल्दी इसका वोकल्स पार्ट यहाँ पे कट कर दे रहे हैं, जिससे आपको समझने में आसानी हो, वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो यहाँ से इरेजर से मैं इसको डिलीट कर दूँगा। तो यहाँ से मैंने इसको डिलीट कर दिया हूँ और भी यहाँ से जो पार्ट डिलीट करना है कट कर देंगे इसको। तो यहाँ से इसको मैंने डिलीट कर दिया हूँ। अब इसको हम दूसरा तरीका बताएंगे कि इसको आप कैसे एक लाइन में करेंगे इस वोकल्स को। तो यहाँ पे मैं कलर दे रहा हूँ इसको, तो यहाँ पे मैंने इसको कलर कर दिया। फिर यहाँ पे आपको जो है पार्ट है जिसको एक साथ जोड़ना है, इसको पूरे को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने सिलेक्ट कर दिया। फिर सबसे ऊपर देखेंगे आइडियो का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आइडियो, यहाँ पे जो दूसरा वाला है आइडियो के ऊपर आपको क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है, बीच में यहाँ पे दिख रहा है आपको बाउंस सिलेक्शन, तो यहाँ पे क्लिक करना है, फिर आपको रिप्लेस कर देना है। तो ये दूसरा तरीका था। तो इस तरह से आप किसी भी वोकल्स को जो कट किए हैं उसको आप एक साथ जोड़ सकते हैं, एक लाइन में कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि ये वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके।